तो Xiaomi devices में यार Private DNS एक्टिवेट करना बहुत ही दिमाग में दर्द और दिमाग ख़राब करने वाली बात है। अब ये जो चीज़ है इसको कैसे एक्टिवेट करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। Private DNS एक्चुअल में Xiaomi devices में कैसे एक्टिवेट करना है, इस टॉपिक को आज हम लोग कवर करने वाले इस पूरे वीडियो में। वीडियो पूरा देखना बहुत बेहतरीन होने वाला है क्योंकि इससे आपको pubg में पिंग कम करने की एक बहुत बेहतरीन चीज़ मिलने वाली है। ठीक है, कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के बारे में बात नहीं करूँगा ना कोई कुछ। मेरा नाम है भूषण, आप हो The Variety Stuff पे। बिल्कुल सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, ऑल के ऑप्शन पे ज़रूर क्लिक कर देना और यार नीचे लाइक का बटन है ठोक देना और कमेंट कर देना। ठीक है, तो Xiaomi devices में Private DNS एक्टिवेट नहीं हो पा रहा है। Private DNS यार करना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना हमें पिंग कम नहीं मिलेगी। जैसे कि आप देख रहे हो मेरे फ़ोन में Private DNS पहले से एक्टिवेट है, मैंने करके रखा हुआ है। अब Xiaomi devices में कैसे फाइंड आउट करेंगे ये सबसे बड़ी चीज़ है। ठीक है, अब मैं आपको लेके चलता हूँ सीधा प्ले स्टोर में, जहाँ से हम लोग एक एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे। बेसिकली मैं इन सब के खिलाफ हूँ, अगर जो चीज़ हमारे फ़ोन में अवेलेबल है उसके लिए हमें एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, लेकिन Xiaomi devices में ये सब चीज़ें लागू नहीं होती। ठीक है, इस वजह से मैं आपको प्ले स्टोर पे लेके चलता हूँ और मैं जो बताऊँगा वो आपको करना है डाउनलोड। आपको प्ले स्टोर में जाने के बाद एक्टिविटी लॉन्चर सर्च करना है। छोटी सी एप्लीकेशन है, बिल्कुल आपको ज़्यादा डेटा खर्चा नहीं करना पड़ेगा और कुछ नहीं। और ये एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आप इसको डिलीट भी कर सकते हो अपना काम होने के बाद में। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा एक अच्छा सा इंटरफेस आ जाएगा जहाँ पे आपको पूरा का पूरा एक बेहतरीन सब एप्लीकेशन आपके फ़ोन में दिखाई देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आपको सर्च करना है नेटवर्क। नेटवर्क सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे देखना है इंटरनेट एंड नेटवर्क्स, ठीक है, या नेटवर्क एंड इंटरनेट जो आपके सेटिंग्स में आएगा। इस पे आने के बाद आपको इस पे करना है टैप, और टैप करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। ठीक है, ये इंटरफेस आपका चेंज हो सकता है। इस इंटरफेस में भी आपको यहाँ पे सर्च करना है Private DNS. ठीक है, ये एक्टिविटी लॉन्चर में Private DNS डायरेक्टली बिल्कुल फाइंड आउट नहीं होता, इस वजह से ये चीज़ यहाँ पे आपको करना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। अब ये करने के बाद आप यहाँ पे Private DNS सेट कर सकते हो। अगर ये ऑफ पे रहा तो Private DNS होस्ट नेम पे आप टिक करके नीचे दिया गया जो DNS एड्रेस है वो आप यहाँ पे डाल के इसको सेव कर लीजिए, आपका DNS जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अब दूसरी जो एप्लीकेशन आपको यहाँ पे करनी है वो है क्विक शॉर्टकट। ठीक है, अब फिर से हम लोग प्ले स्टोर में जाएंगे और यहाँ पे हम लोग करेंगे क्विक शॉर्टकट मेकर, ठीक है। अब क्विक शॉर्टकट मेकर करने के बाद आप इसको भी डाउनलोड कर लिए, ये भी छोटी सी एप्लीकेशन है, इससे आपको Private DNS फाइंड आउट करने के बाद उसका शॉर्टकट बनाने में बहुत हेल्प होगी। इसको करेंगे हम ओपन। ओपन करने के बाद अब यहाँ पे आपको दिख रहे हैं जितने भी आपके ओवरऑल एप्लीकेशंस है वो यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से हम लोग करेंगे नेटवर्क सर्च। नेटवर्क सर्च करने के बाद आपको फिर से वही आएगा, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, सेटिंग्स में आपको जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे आना है सेटिंग्स में network and internet. Network and internet पे आने के बाद आप यहाँ पे सीधा-सीधा इस आइकॉन पे टैप करोगे। टैप करने के बाद यहाँ पे थीम आइकॉन पैक्स आएगा। इसमें से आप कोई भी एक आधा चूज़ कर लीजिए आपके हिसाब से जो भी आपको सही लगता है, ठीक है। और इसके बाद में क्रिएट पे आप जैसे करोगे तो आप बिल्कुल यहाँ पे एक जो आपका एपिन वाला DNS वाला जो चीज़ है, सॉरी फॉर दैट APN नहीं, DNS वाली जो चीज़ है वो आपके डेस्कटॉप पे यहाँ पे सेव हो जाएगी, तो आपको फाइंड आउट करने में बहुत ईजी जाएगा। अब तीसरी जो ट्रिक है वो बहुत ही ज़्यादा इजी है, तो आपको ये करने में ये दोनों भी एप्लीकेशन आपको डाउनलोड नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आपके लिए क्या करोगे, सेटिंग्स में जाओगे, सेटिंग्स में सर्च इन सेटिंग्स करके ऑप्शन आएगा, डायलॉग बॉक्स आएगा, इसमें सर्च ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको करना है प्राइवेट सर्च। तो जैसे आप प्राइवेट सर्च करते हो तो यहाँ पे Private DNS आ जा रहा है। जैसे Private DNS आएगा इसको आप टैप करोगे तो आपके फ़ोन में भी इसी तरीके का एक नोटिफिकेशन यहाँ पे दिखेगा जो ब्लिंक करेगा। आपको उसको करना है ओपन। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे फिर से Private DNS एक्टिवेट कर सकते हो और आपका pubg जो है एंजॉय कर सकते हो। अब डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, मैंने दोनों के दोनों जो DNS एड्रेस है वो यहाँ पे दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन में। आपको बस उसको कॉपी पेस्ट करना है अपने DNS, Private DNS के डायलॉग बॉक्स में। कॉपी पेस्ट कीजिए, सेव कीजिए और सेव करने के बाद आपका pubg जो है उसकी पिंग कितनी कम होती है ये मुझे ज़रूर बताना। मेरा नाम है भूषण, आप थे द Variety Stuff पे। मैं आशा करता हूँ कि आज का वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी अच्छा हुआ और आपकी जो मेन प्रॉब्लम है DNS एक्टिवेट ना कर पाने की वो मैंने यहाँ पे सॉल्व कर दी है, ऐसी आशा करता हूँ। और टेक केयर, गुड नाइट, और मुझे ज़रूर बताना है कि आपके इसमें DNS एक्टिव हुआ है या नहीं। Thanks lot for watching this video, take care, bye bye.